पूने के एक विजय बौदजी हैं उनका मेसेज आया है कि कारे करता कैसा होना चाहिए इसके बारे में एक वीडियो बना के सारे कारे करताओं को जानकरी दें बेसिकली वो ये पूशना चाहते हैं कि जो अमबेटकर वादी और जो फूले वादी या जो बुद्ध के जो कारे करता हैं जो धमिक लोग हैं वो कैसे होने चाहिए क्योंकि दसियो हजार संग्ठन हैं और कारे करता बहुत ज़्यादा परिशान हैं परिड़ाम नहीं आ रहे हैं खास और से महामारी के समय में लोग बहुत ज़्यादा प्रस्त हैं उनके कोई सुविधा कोई कहने वाला उनकी बात को है नहीं सारे संठन लगबग मूँ छुपाए हुए रेत में सुत्रमूर की तरह दबे पड़े हैं और जैसे ही महामारी खतम होगी ये फिर अपने जंडे और डंडे लेकर फिर आ जाएंगे और फिर चंदा और फिर सेमिनार और फिर अदिवेशन लगाएंगे और जोड-जोड से चिल्लाएंगे अभी मुसीवत का समय है और अभी कोई नहीं आ रहा है तो कारे करता कैसा होना चाहिए क्या कमी कारे करता की रह गई विजय जी कारे करता को एक गुन सबसे पहले होना चाहिए और वो है जागरुक यानि कारे करता जागरुक होना चाहिए 24 घंटे विजल होना चाहिए जागरुक और वो कभी भी सोया हुआ नहीं होना चाहिए नहीं उसे सोना चाहिए और वो मिरत तो बिल्कुल ना हो, मरा हुआ तो बिल्कुल भी ना हो जागरोप का जो मतलब है वहाँ यहाँ पर सभी कारे करता हूँ लिए चाहे वो धम्मिक हैं, चाहे अंबेट करवादी हैं, चाहे फूलेबादी है उनके लिए जरूरी है कि जो जिस संग्ठन में जा रहे हैं, उस संग्ठन का सबसे पहले इत्यास जाने फिर ये देखें कि इसने संग्ठन ने अब तक क्या किया और क्या प्लान बनाया है उसका प्लान लिखित में होना चाहिए और लिखित में उसका सम्विधान होना चाहिए सम्विधान जो संग्ठन को चलाता है उसमें क्या नियम है उनको वो चेक करे कि क्या ये व्यक्ति वाद पर आधारित है क्या ये एक व्यक्ति ने अपने आपको सबसे उपर रखने का इसमें कोई ऐसा प्रधान किया हुआ है कि उसको हटा नहीं सकते हैं क्या ये गलतंत पर आधारित है क्या इसमें बाकाइदा निस्पक्ष रूप से सलेक्शन होता है चुनाव होता है इलेक्शन होता है क्या ये जो संग्ठन है वन्स वाद पे आधरित तो नहीं है इसमें वन्सावली तो नहीं चल रही है पिता का पुत्र और फिर उसके बेटे या उसकी बेटी फिर उसका बेटा और बेटी सबसे पहले तो ये जानकारी ले है फिर ये देखें कि इसकी जो पॉलिसीज है जो लोग इसमें काम कर रहे है वो कितने जानकार है और कितना काम उन्होंने प्राप्ट कर लिया है और क्या टार्गेट है क्योंकि अगर समय बद काईकरम नहीं होगा और उसकी प्राप्ती नहीं होगी प्रिणाम की तो वो संग्ठन fail माना जाएगा कोई संग्ठन ये कहे कि हमने तो बहुत अचीव कर लिया, मगर समय के respect में, समय के सापेक्ष में, समय के अगर हम temperate तुलना करें, तो उसको कहां होना चाहिए था, क्योंकि कोई आदमी बहुत काम करें, मगर आगे वाले से पिछड जाए, ये ठीक ऐसे जैसे, दो साइकल सवार साइकल चलाएं, और पीछे वाला कहे मैं तो साइकल चला रहा हूं, चला रहा हूं और आगे वाले से वो हर एक मिनट में और बीस मिटर पीछे हो जाता है हर एक मिटर में और बीस मिटर पीछ रहे तो उसका साइकल चलाना फिर वाजिब नहीं है वो साइकल नहीं चला रहा है वो तो हारने की त्यारी कर रहा है यानि कि जिस से आपको जीतना है वो तो बहुत आगे निकल गया और जो आप काम कर रहे हैं वो बहुत पीछे रहे गया और हर साल वो पीछे होता जा रहा है तो आप जिन्दगी में कभी भी नहीं जीत पाएंगे क्योंकि आपका जो टार्गेट और प्लान है वो जीरो है फिर आपने ये देखना है कि ये जो विचार धारा है जिस पर ये बेस बना हुआ है उस विचार धारा के और कितने लोग काम कर रहे है और अलग-अलग कितने जगे काम चल रहे है फिर उनमें आपस में साज़धादारी कितनी है और अगर साज़धारी है तो क्यों है और संग्ठन इस बात को क्या कहता है कि साज़दारी क्यों नहीं है क्योंकि ये ठीक ऐसी स्थिती है कि कारे करता कभी बोलता नहीं है क्योंकि कारे करता को लगता है कि जो नेता कर रहा है जो संग्ठन कर रहा है वो बिल्कुल ठीक है और जो नेता और जो संग्ठन जो के लोग होते हैं वो इस बात का फायदा उठाते हैं कि कारे करता हमसे पूछ नहीं रहा है इसलिए वो जो पूरी की पूरी संग्ठन की कारे प्रणाली है उसको वो अपने घर की कारे प्रणाली बना देते हैं यानि संग्ठन की बजाए वो उनका घर का प्रॉपर्टी हो जाती है और उसको उसी तरह से करते हैं क्योंकि कारे करता पैसा लाता है तो कारे करता जब पैसा लेके आता है तो वो सबसे पहले संग्ठन में जो सीखता है उस बात को बताता है तो यहां कारे करता को यह ध्यान अखना चाहिए कि जो मुझे बताया गया है सबसे पहले तो उसको counter question करे क्योंकि वो अपने बेहाब पे फिर लोगों से जाके मिलेगा उनको यकीन दिलाएगा विस्वास दिलाएगा तो उसको पहले यकीन होना चाहिए कि जिस संग्ठन में वो काम कर रहा है जिसके नेतुत में काम कर रहा है जिस policy के तहत में काम कर रहा है उसका उद्दिश से क्या है उसका object क्या है और क्या वो object अचीव होगा नहीं होगा क्या हम आगे तक पढ़ेंगे ने पढ़ेंगे ये जो मैं और लोगों के पास जाओंगा वो लोग मुसे सवाल पूछेंगे तो क्या मैं उनके सवाल को जवाब दे सकता हूँ क्योंकि हर व्यक्ति तक कारेकर्टा पहुंसता है नेता नहीं पहुंसता है नेता तो पला ज़ाड़ लेगा हाथ को ज़ाड़ के चला जाएगा कारेकर्टा फस जाता है कारेकर्टा सबसे पहले अपने रिजदारों के पास जाता है फिर उनके रिजदारों के पास जाता है फिर उनके रिजदारों के पास जाता है इसलिए कारे करता को हमें साब पूछने की आदर डालनी चाहिए और बेख खौफ होके डालनी चाहिए बिना इस खौफ के कि संग्धन का अगर नेता है तो वो नारज हो जाएगा तो मुझे अच्छी पोष्ट देगा या नहीं देगा या मैं उसका करीबी रहूँ क्योंकि आप संग्धन के नेता के लिए काम ना करें संग्धन के व्यक्ति के लिए काम ना करें संग्धन के उद्देश से के लिए काम करें और गलत को गलत कहना सीखें तुरंत और सही को सही कहना सीखें तुरंत बिलकुल भी hesitate ना हो अगर आप जरावी हिचकेंगे जरावी घबराएंगे या जरावी ये सोचेंगे कि कोई बात नहीं जो है ठीक है तो संग्ठन आपकी मेहनत खा जाएगा और संग्ठन पूरा खतम हो जाएगा एक नेता गल्या अगर किशी दूसरे नेता के संग्ठन को सेम आइडेलोजी के संग्ठन को अगर गाली बगता है या अगर वो घुराता है या अगर वो ये कहता है कि मैं सबसे स्रेश्टू सामने वाले बेकार है या उसमें तोड़-फूर करता है या उसके अलग संग्ठन मनाता है या वहाँ से जाता है या वहाँ से आता है या किसी व्यक्ति को ऐसे को शामिल करता है जोसका संग्ठन से कोई लेना देना नहीं है या संग्ठनों के व्यक्ति को निकाल देता है जो अच्छा काम करने वाले हैं बिना कारण के या बिना प्रोचिजर के तो कारे करता को विजल रहते हुए, जागरूप रहते हुए हर एक बात का प्रसन करना चाहिए और हर बात को पूछना चाहिए और उसको verify करना चाहिए दोनों से यानि जिसके साथ में कोई घटना घटी है उससे भी है और जो घटना को घटित कर रहा है उससे भी पूछना चाहिए वेरिफाई करना चाहिए कारे कर्दा को हमेसा अपना हिसाब देना चाहिए कि उसने क्या काम किया और कितना पैसा एकटा करके लाया और कारे कर्टा को संग्ठन से हमेशा पूछते रहना चाहिए कि जो पैसा मैंने दिया उसका आपने क्या किया और जो व्यक्तियों का विश्वास लेका आया उनके विश्वास को कहां तक संग्ठन ने अभी तक पूरा किया है हमेशा ये चेक करते रहना चाहिए क्या संग्ठन सिर्फ ले ही ले रहा है कुछ दे नहीं रहा है क्योंकि अगर संग्ठन ले ही ले रहा है तो इसका मतब उसके जो नेता है वो आदी हो चुके है उनका ब्यापार हो चुका है वो अपना घर चला रहे हैं वो अपनी position को hold करके आपको कहीं बेचना है क्योंकि संग्ठन जैसे ही लेता है वैसे देता भी है जब आप उसे अपना विश्वास देते हैं तो संग्ठन आपको विश्वास देता है कि उसके संग्ठन की क्या question है और क्या नहीं चल रही है कितनी जट है और कितनी value है क्योंकि अगर संग्ठन की value खराब हो जाएगी तो वो अपनी संग्ठन की value को ही ठीक करता रहेगा पूरे इदन एरिया में काम नहीं कर पाएगा इसलिए उसके संग्ठन में आके ये बात कहनी चाहिए कि हमारे संग्ठन की value नहीं है पहले संग्ठन की value को ठीक करना चाहिए उसकी जो चमता है या उसकी जानकारी है जो उसका प्रसंसा है जो उसका मान समान है वो बापिस आना चाहिए ऐसे संग्ठन में नहीं काम करना चाहिए जो संग्ठन अपने समान समारती संग्ठनों के साथ में मिलके बैठके उठके बाचीत करके एक साथ काम ना कर सके क्योंकि विचार धारा एक है तो बावा साब ने ये कहा है कि संग्ठित रहो, संग्ठित रहने का मत्तब है अलग-अलग संग्ठित नहीं होना है अगर लोग सारे संग्ठित हैं तो लोगों के जो लीडर हैं उनको भी संग्ठित होना पड़ेगा एक संग्ठन की हजार तरह के काम हो सकते हैं, मगर संग्ठन एक ही रहे मगर संग्ठन एक ही रहेगा एक अलग-अलग संग्ठन क्या करेंगे अगर वो अलग-अलग काम करेंगे तो कभी जिन्दगी में उद्देश से पर नहीं पहुँच पाएंगे उस संग्ठन का, उस नेता का उस रणनीती का, उस विशय का तुर्म तवरोद करना चाहिए क्योंकि अलग-अलग संग्ठन बनाके कारे करताओं की एनरजी और कारे करताओं का पैसा जो अपने विश्वास पिलाते हैं फिर कारे करता दुबारा से अपने रिजदारों को मुह नहीं दिखा सकते क्योंकि परड़ान को आएकर नहीं यहीं हुआ है 70 साल में 70 साल में 10,000 संग्ठन बन गए जैसे ठीक 6,743 जातिया पनी जातियों में भी यहीं होता था कि जातियों में एक दूसरे की जाती में आना जाना बंद था उसी जाती में रहके जीना है उसी में मनना है, उसी में सारे काम करने है यही संग्ठन दस्यार करते हैं दस्यार संग्ठनों के लीडर ये काम करते हैं कि आप हमारे संग्ठन में रहो, दूसरे संग्ठन में नहीं जाओगे यहीं आपने जीना है, यहीं मनना है यहीं पैसा एक टकर के लाओ, यहीं अधी वेशन होगा, यहीं कारिक्रम होगा, सब कुछ यहीं है, वॉलिंटर भी यहीं करेंगे, किसानों का भी 10,000 संग्ठनों है, 10,000 संग्ठनों के अलग-लग तरह के संग्ठन बनाये हुए है, जैसे संग्ठन सारा आपका पैसा ले ले वैसे ही 6,000, 743 जातियों में भी जितने हमारे लोग हैं, उनका सब का शोषन होता रहता है, वो अपनी मेहत की कमाई इदरवदा चड़ाते रहते हैं, लोगों को देते रहते हैं, या बेगारी करते रहते हैं, हमको नहीं मिलता है, जैसे 6,000, 743 जातियों के जो लाब, अब कुछ हमारा चला गया, जितना भी आया हमारे पास में, ऐसे ही 10,000 जो संग्ठन हैं, इनसे भी हमें कुछ नहीं मिला, वलकर जो बावा साब हमारा लेके आये थे, क्योंकि उधर 6,743 में जो हमें लेके आये थे, वो भगवान बुद्ध और समराट असोक ने हमें दिया थ अगर ये खड़े भी हो जाते, खटे हो जाते, तो भी किसी की हिम्मत नहीं थी, कि बावा साब का दिया हुआ लाब हमसे चला जाता, इसलिए 6,743 जातियों में और 10,000 संग्ठन हैं, दौनों की कार्णेर प्रणाली सेम हैं, जैसे 6,743 जातियों के जो आका हैं, वो आपस म मिले हुए एक दूसरे को सयोग करते हैं, ऐसे ही 10,000 संग्ठन हैं, उनके जो लीडर हैं, या आपस में एक दूसरे को सयोग करते हैं, हमको social करने के लिए, कारे कर्णाओं को social करने के लिए, त्योंकि ये कभी नहीं कहते, कि सब इखटे हो जाओ, ये हमको تو कहते रहते हैं, इखटे हो जाओ, इखटे हो जाओ, मगर खुद नहीं इखटे होते, एक दूसरे को गाली बक्के हमको अलग रखते हैं, संग्ठनों को अलग रखते हैं, हम इनकी गाली में और इनके तरह तरह के बहाने हैं, कोई कहता है मेरा सामाजिक संग्ठन है, बिना समाज के करांती नह कोई कहता है मेरा धार्मिक है, कोई कहता है मेरा आर्थिक है, कोई कहता है मेरा सरकारी करमचारियों का है, कोई कहता है मेरा प्राइविट करमचारियों का है, ये सब बहाने बना के एक दूसरे का समर्थन करते हैं, एक दूसरे की बुराईयां करते रहते हैं, ताकि उसमें उलजा रहे और उनी के साथ में लग जाए खुद गाली उनको दे और गाली दे के हम ऐसा के लिए बुरा हो जाए तो अगर कोई संग्ठन आपको अलग रखता है और एक दूसरे में नहीं जाता है दुनिया बर की इबातें गरता है तो वो जूटा संग्ठन है, कारे कर्टाओं को उससे बचना चाहिए कारे कर्टाओं को एक सब्द में कह देना चाहिए कि बावा साब ने कहा है कि संग्ठित रहो तो उनके लिए भी कहा है कारे कर्टा तो सारे दो पहल को संग्ठित हो के सडक पे आगे मगर नेता संग्टित नहीं हो क्या है आज की इस महामारी में भी नेता संग्टित अगर हो जाते तो ये 40-50 क्रोड जो लोग आज की डेट में भूख से और परेशानी से मर रहें तप रहें इनकी अवाज रुट जाती तो इनको फायदा हो जाता ये सारे बच जाते इनका भला हो जाता कारे करता को सबसे आखिर में मैं ये कहूंगा कि कारे करता को दूर डर्सी होना चाहिए दूर डर्सी का मतलब ये है कि अपने नेता को भापने में उसे आइडिया समझ होनी चाहिए कि नेता उसका कह क्या रहा है और कर क्या रहा है अगर उसके कहने में और कथनी में अंतर आ रहा है तो वो नेता सच्चा नहीं है जो वो वाइदे माईक से करता है जो बंद कमनें बताता है वो उसके खुले वाता बंद के अंदर भी वही बात सच होनी चाहिए अगर दू दर्सी कारे करता नहीं होगा तो उसका नेता उसे हमेसा मूर्ख बराता रहेगा और इसके लिए हमेसा कारे करता को दो धारी बंदुक रखनी चाहिए अपने पास में दो धारी बंदुक इस तरह की होती है कि अगर सामने जो दुस्मन आता है उसे मानने के लिए तो वो सामने से वार करे और पीछे अगर नेता उसको धोका दे देता है तो एक नाल उसकी बंदुकी पीछे भी होनी चाहिए वो पीछे अपने नेता को भी खतम कर दे खतम करने का मतलब यह है कि वो उसका सपोर्ट छोड़ दे वो उसको पैसा देना छोड़ दे वो उसकी मीटिंग में जाना छोड़ दे और वो उसकी मानता खतम कर दे अगर किसी व्यक्ति की किसी नेता की मानता आप खतम कर देते हो पैसा देना बंद कर देते हो, उसकी मीटिंग में जाना बंद कर देते हो, उसका पचार बंद कर देते हो तो नेता को समझे लो जैसे जड़ से साफ हो गया, खतम हो गया, कभी था ही नहीं इसलिए ऐसे नेताओं को जितना जल्दी हो सके उनको छोड़ के उनको खतम कर देना चाहिए और अच्छे जो लोग हैं कारेकर्टाओं को अच्छे लोग ढूने चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए बहुत एमर्जन्सी और आपात काल है बावा साब का दिया हुआ सबी को जा चुका है इसलिए कारेकर्टाओं की जुमदारी बनती है कि वो अपने अपने नेताओं को सब को कहें कि यादो सीथे चलो और या फिर उनको गुड़ बाय और बाय बाय करने का समय आ गया है धन्यवाद